Indian football की बात करें तो Indian Football का मार्केट काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाला है, क्योंकि इंडियन फैंस काफ़ी ज़्यादा फुटबॉल को फॉलो करने लग गए हैं। And this can be seen during the European matches. UCL की जो मैचेस होती है तीन या चार बजे की, उसमें भी आप देख सकते हैं कि इंडियन फैंस काफ़ी ज़्यादा एक्टिव होते हैं, तीन या चार बजे तक मैच देखते हैं, अपनी टीम को सपोर्ट करते हैं। सो एक बात तो तय है कि Indian Football का मार्केट काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होने वाला है। एंड इसी के चलते AIFF ने बहुत अच्छा स्टेप्स लिए हैं। After the tri nation series win of India, जो इम्फाल में हुआ था ये साल अगेंस्ट म्यांमार और किर्गिस्तान, इंडिया जीती थी ट्राई नेशन सीरीज। एंड उसके बाद AIFF ने काफ़ी ज़्यादा फोकस किया है Indian Football की तरफ। Indian Football को बढ़ाने के पीछे AIFF का बहुत बड़ा हाथ है। सो AIFF ने काफ़ी ज़्यादा प्लान्स बना चुके हैं। कल्याण चौबे जो प्रेसिडेंट है उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा प्लान्स बना लिए। उन्होंने कहा है कि वो ज़्यादा फोकस करेंगे फुटबॉल पर, Indian Football को बढ़ाने के लिए। So this is kind of a huge huge great news for India, for Indian football fans and specially for the Indian football young athletes who want to go in football, who want to build a career in football. काफ़ी ज़्यादा अच्छा न्यूज़ है। अब बात करते हैं उस बारे में जो फ्राइडे मीटिंग, जो एग्जीक्यूटिव कमेटी का मीटिंग हुआ था AIFF का, उसमें जो प्रेसिंग इश्यूज डिस्कस हुए थे उसके बारे में बात करते हैं अब। तो पहला इशू जो सबसे इंपॉर्टेंट था वो था FIFA कांग्रेस 2024 का प्लेस कहाँ वो हेल्ड हुआ जाएगा, क्योंकि जो सेवेंटी थर्ड एडिशन था वो हेल्ड हुआ था किगाली में, रुआंडा के कैपिटल में। एंड इंडिया चाहती है कि जो सेवेंटी फोर्थ एडिशन हो वो इंडिया में हो। And this is kind of a huge news, क्योंकि अगर 200 members all over the world से जो FIFA के अंडर है, सो एक तरफ से FIFA ही इंडिया में आ रहा है ऐसा समझ लीजिए। सो काफ़ी ज़्यादा इंडिया को एक्सपोजर मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा इंडियन प्लेयर्स को एक्सपोजर मिलेगा, स्काउट्स भी आ सकते हैं। So that is kind of a huge news. And ये एक ऐसा लग रहा है कि AIFF काम कर रहा है फुटबॉल की तरफ। दूसरा बात करते हैं शाजी प्रभाकरन की। ये है जनरल सेक्रेटरी ऑफ AIFF और ये हमेशा से पुश करते आ रहे हैं कि PSU जो कि माना जाता है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग की जो टीम्स है उसे भी मौका मिले। एंड ये मौका मिलता था PSU की टीम्स को। हालांकि 2010 में जब ये डिराइव हुआ था कि 2014 से हीरो Indian Super League चालू होगा, तब PSU की टीम्स को हटा दिया गया था एंड उनके स्पोर्ट्स कोटा खाली होने लग गए थे, ड्राई होने लग गए थे। अब बात करते हैं इंडियन वुमेन्स फुटबॉल टीम की। मेंस फुटबॉल को काफ़ी ज़्यादा एक्सपोजर मिल रहा है कंपेरेटिवली, लेकिन वुमेन्स फुटबॉल को भी बढ़ाने का मौका मिलना चाहिए। एंड अगर आप बाहर कंट्रीज़ में देखा जाए, जैसे कि इंग्लैंड में हो या जर्मनी में हो या स्पेन में हो, तो उनकी वुमेन्स टीम को काफ़ी ज़्यादा एक्सपोजर मिलता है। And this could be seen जो रिसेंटली फिनालिसिमा हुआ था वुमेन्स टीम का, जिसने भी अगर देखा होगा उसमें इंग्लैंड चैंपियन बनी थी, उसमें क्लियरली 83,000 टू 84,000 पब्लिक बैठी थी। सो कितना ज़्यादा एक्सपोजर है। एंड हमें भी यही चाहते हैं, हम इंडियंस भी यही चाहते हैं कि मेन के साथ साथ वुमेन्स को भी एक मौका मिले बढ़ने का। एंड यही एक पॉइंट डिस्कस हुआ है AIFF के एग्जीक्यूटिव कमेटी का जो मीटिंग रखा था गया था फ्राइडे।
सो, एक मिनिमम वेज रखने की बात चल रही है, क्योंकि अभी भी जब वुमेन्स खेलती है तो उन्हें एमेटर जैसा माना जाता है एंड हम ये नहीं चाहते, हम भी उनको प्रोफेशनल कहलाना चाहते हैं। सो एक जब उनको मिनिमम वेज मिलने लग जाएगा तो उनका नाम प्रोफेशनल जैसा हो जाएगा एंड उन्हें काफ़ी ज़्यादा एक्सपोजर मिलेगा, काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिलने लग जाएगा। EAST BENGAL एफसी की बात करें तो EAST BENGAL एफसी की जो आर्क राइवल्स है एटीके मोहन बगन, जिनको अभी भी मोहन बगन सुपर जायंट्स भी कहा जाता है, वो रिसेंटली ISL की चैंपियंस बनी थी इस सीजन के एंड EAST BENGAL एफसी रैंक की थी एट्थ एंड नाइन्थ पोजीशन पे। सो EAST BENGAL एफसी को ऐसा चाहिए कि उनके पास भी कुछ ऐसा रिसोर्स हो जिससे वो भी अपनी आर्क राइवल्स को टक्कर दे पाए, ISL में कम्पीट कर पाए, ISL में टॉप सिक्स या टॉप फोर का पोजीशन पा पाए। And this could be done by that next target, who is the next target, SERGIO LOBERA, जो ये हेड कोच बनने का सोच रहे हैं एंड EAST BENGAL एफसी काफ़ी ज़्यादा पुश कर रही है इनको हेड कोच बनाने के लिए। आफ्टर ऑल वो शील्ड कप जीते हुए हैं, ISL ट्रॉफी जीते हुए and FC Goa and Mumbai City FC जैसी क्लब्स को कोच किए हुए। सो वो अगर EAST BENGAL एफसी को कोच करते हैं सो एक काफ़ी बड़ा एक्सपोजर मिलेगा EAST BENGAL एफसी को एंड एक काफ़ी बड़ा मोटिवेशन मिलेगा EAST BENGAL एफसी को। लेकिन सिर्फ एक शर्त पर, वो चाहते हैं कि सारा एकेडमिक, सारा स्ट्रक्चर, सारा प्रोजेक्ट उनके ऊपर रहे, वो डिसाइड करे कि कौन से प्लेयर को खिलाना है, कौन सा प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट करना है, कौन सा एकेडमी से मुझे कौन सा प्लेयर खरीदना है। That is all he wants. And मेरे हिसाब से अकॉर्डिंग टू मी, मैं चाहता हूँ कि उन्हें EAST BENGAL एफसी ये सब दे दे, क्योंकि वो काफ़ी अच्छे कोच है एंड उन पर ट्रस्ट रख सकती है EAST BENGAL FC. So I hope कि EAST BENGAL एफसी ये पुल ऑफ करे, ये ट्रांसफर में पुल ऑफ करे, वो मैनेजर को लेकर आए, SERGIO LOBERA को अपने क्लब में लेकर। Last point that we are going to discuss for today, जो हालांकि बहुत शॉर्ट टॉपिक है लेकिन बहुत बड़ा टॉपिक भी बन सकता है। आरजी पंजाब एफसी ने ISL के क्राइटेरियाज मैच नहीं कर पाए स्टेडियम के लिए एंड वो चाहते कि दिल्ली के स्टेडियम में वो खेले, दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में। एंड अगर मेरा मानिए तो हमारे ट्विटर अकाउंट पे भी काफ़ी ज़्यादा ऐसे रिप्लाईज आते कि इनकमिंग एम्प्टी स्टेडियम्स। एंड ये काफ़ी बात सही है कि अगर आप अपने ही स्टेट में नहीं खिला पा रहे अपने ISL प्लेयर्स को एंड दूसरे स्टेट में लेकर जा रहे तो दिल्ली की पब्लिक पंजाब के प्लेयर्स का मैच नहीं देखेगी। ऑफकोर्स ही बात है, वो चाहेंगे वो अपने दिल्ली के प्लेयर्स का मैच देखेंगे एंड पंजाब के फैंस चाहते हैं कि पंजाब के प्लेयर्स को देखें, लेकिन वो दिल्ली थोड़ी ट्रैवल करेंगे एक मैच देखने के लिए। सो, भली छोटा स्टेडियम बने, भली टारगेट करे ISL का स्टेडियम का क्राइटेरिया मैच करने के लिए, क्योंकि अगर आपने अपने स्टेट में नहीं बना पा रहे आप एक स्टेडियम, तो आप दूसरे के स्टेट में जाकर भी सक्सीड नहीं हो पाएंगे। अकॉर्डिंग टू मी, देखते आरजी पंजाब एफसी के ऊपर है। So this was all from our side. Football Express has covered almost every topic that has happened this week. And अगर आपको ऐसा लगता है कि हम कोई टॉपिक मिस आउट कर चुके हैं तो do let us know in the comments and don't forget to like, share and subscribe our channel Football Express India.